Hello and welcome to Study Rankers. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन पेंटिंग्स की जो बनाई गई थी Fredric Sorrieu द्वारा। Fredric Sorrieu थे कौन? Fredric Sorrieu एक फ्रेंच आर्टिस्ट थे जिन्होंने चार पेंट्स बनाई और उन्हें नाम दिया डेमोक्रेटिक एंड सोशल रिपब्लिक्स। ये पेंटिंग्स अठारह सौ अड़तालीस में उन्होंने बनाई थी। ये पेंटिंग्स उनकी ड्रीम को दिखाती थी, विजुअलाइज करती थी। हालांकि इस बुक में एक प्रिंट दिया गया है और जिसका नाम है the pact between Nations. तो चलिए इस प्रिंट को देखते हैं और समझते हैं कि आखिर इस प्रिंट में दिया क्या गया है। पहला, ये print peoples of Europe and America को दिखा रही है, जिसमें हर वर्ग के लोग, चाहे पुरुष हो या महिलाएं, अमीर हो या गरीब, वो एक लॉन्ग चैन में मार्च कर रहे हैं और स्टैचू ऑफ लिबर्टी को होमेज पे कर रहे हैं। यू एस ए और स्विट्जरलैंड, जो कि उस टाइम एक नेशन स्टेट्स थे, चूँकि ये Painting अठारह सौ अड़तालीस में बनाई गई थी, वो इस पोजीशन को लीड कर रही हैं, वो सबसे आगे हैं और उन्होंने स्टैचू ऑफ लिबर्टी को क्रॉस कर लिया है। और जो डिफरेंट यूरोपियन नेशंस हैं जैसे Germany, Austria, the Kingdom of Two Sicilies, Lombardy, Poland, England, Ireland, Hungary और रसिया, वो इन्हें फॉलो कर रही हैं। ये जो Painting है वो बनाया गया था फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद। फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था सेवनटीन एटी नाइन से सेवनटीन नाइंटी नाइन के बीच। और आप लोग पहले से जानते हैं कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के समय में आर्टिस्ट ने लिबर्टी को फीमेल फिगर्स के रूप में रिप्रेजेंट किया था। तो यहाँ पे देखिए, स्टैचू ऑफ लिबर्टी एक फीमेल फिगर है जिसके एक हाथ में टॉर्च ऑफ इनलाइटमेंट है और दूसरे हाथ में charter of the rights of man है। दूसरी बात यहाँ पे नोटिस करने वाली ये है कि क्राइस्ट और एंजल्स इन लोगों को ब्लेस कर रहे हैं, इन्हें आशीर्वाद दे रहे हैं। और अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर फ्रेटर्निटी लिखा है, जिसका मतलब है कि गॉड्स और एंजल्स इन लोगों के बीच ब्रदरहुड यानी भाईचारा प्रमोट कर रहे हैं। तीसरी बात यहाँ पे नोटिस करने वाली ये है, shattered remains of symbols of absolutist institutions. अगर आप यहाँ पे नीचे में देखेंगे तो ये जो टूटी फूटी जो चीज़ें दिखाई गई हैं वो हैं सिंबल्स ऑफ एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशंस। ये दिखाती हैं कि रिप्रेसिव गवर्नमेंट का अब एंड हो रहा है, जो कि कोई भी राइट अपने पीपल को पास नहीं करती थी। अब ये जो विजन दिखाया गया इस पूरे Painting में, वो एक यूटोपियन विजन है। यूटोपियन विजन आखिर होता क्या है? यूटोपियन विजन एक आइडियलिस्टिक विजन है सोसाइटी का, जो कि एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं कर सकता, क्योंकि उस टाइम पे केवल यू एस ए और स्विट्जरलैंड नेशन स्टेट थे, बाकी अदर जो नेशंस यहाँ पे दिखाए गए हैं वो एक या दूसरे एम्पायर के पार्ट थे।
और दूसरी जो बात है वो है यहाँ पे दिखाया गया है people of all social class, चाहे वो गरीब हो या अमीर, और साथ ही महिलाओं को भी दिखाया गया है। लेकिन उस टाइम तक जो फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद भी जो वोटिंग राइट्स थी वो थी लिमिटेड, जो कि प्रॉपर्टी सेक्शन ऑफ सोसाइटी थे उसमें भी केवल मैन को और वीमेन को इस वोटिंग राइट से पूरी तरह से निगलेक्ट किया गया था, उन्हें बाहर रखा गया था।